बारिश की कारण वातावर्ण जल्मक न होना आम बात है लेकिन कई बार प्रेशासन का पूर्वनियोजन न होने की कारण इसका खामियाजा जनता को उठाना पड़ता है कुछ ऐसी ही परिस्तिती उत्पन्न हो चुकी है सिता बर्डिस्तित लोहापूल पर जिससे जनजीवन पूरी तरह से तरस्त हो चुका है दरसल दक्षे नाकपूर की ओर प्रयान करने के उद्देश से लोहापूल काफी महत्वपूर्ण भूमिकान ही भाता है सरल भाशा में बोला जाए तो इस रास्ते से ज़ादा तर लोग आवजा ही करते है लेकिन बारिश के कारण इस मार्ग में पानी भर चुका है जिसके चलते प्रशासन वरा बेरिकेट लगा कर ये रास्ता बन किया गया है लेकिन सवाल उपस्तित होता है कि इस्तिती की कलपना होते हुए भी प्रशासन इस मार्ग को सुकर करते हुए पड़ियाई मार्ग की सुविधा को क्यो उपलब नहीं करवाया दर्शको बारिश का मोसम चर रहा है बारिश के मोसम के कारण गड़ों में पानी भरना तो पुरा वाता वरंजलमग न होना इसी काफी समस्याय उत्पन न होती है और इस वक्त हम मोजूद है सिताबरडिस्टित लोहा पुल में जाकी पूरी तरह से पानी भर चुका है आप तस्वीरे देख पा रहे होंगे जिस प्रकार से याँ पानी भरा है आवाजाही पूरी तरह से जनजीवन व्यस्त हो चुका है यहां से जिस मार्ग से निकलने वाले जो लोग है उनके लिए भी जो है काफी बड़ी समस्या यहां उत्पन्न हो चुकी है यहां ट्रैफिक जाम की भी समस्या उत्पन्न हो चुकी है इस मार्ग से जाती है और इसी मार्ग में जाने के लिए काफी लोग वापस भी यहां से जा रहे हैं तो कहिना कई यही प्रशन उपस्तित होता है कि आखिर पुर्वतायरी क्यों नहीं किया गया और दूसरा मार्ग इनके लिए सुकर क्यों नहीं किया गया इसी प्रशन के साथ इसी सवालिया निशान के साथ आखिर यही सवालिया उपस्तित होता है कि आखिर पुर्वत तयारी क्यों नहीं की गई आखिर नियोजन क्यों नहीं किया गया कहिना कही प्रशासन भी इस घेरे में है और वो राजनितिक पार्टिया भी इस घेरे में है ज कर दो कर दो